जैसे जैसे मौसम में सर्दी बढ़ रही है, वैसे वैसे उत्तर प्रदेश में राजनीतिक वायुमंडल हर दिन गरमा रहा है। अखिलेश यादव संभवतः यह मान चुके हैं कि 2022 में मुख्यमंत्री की कुर्सी वही संभालेंगे, इसीलिए उन्होंने bjp का करीब करीब मजाक उड़ाते हुए कहा कि इत्र कारोबारी पीयूष जैन, जिनके यहाँ अभी आकूत दौलत पकड़ी गई और हम सब अवाक रह गए, वह तो bjp का आदमी है जिसके यहाँ गलती से छापा पड़ गया है। असली आदमी तो हमारे एमएलसी पुष्पराज जैन हैं। छापा तो उनके यहाँ पड़ना था, लेकिन गलती से पीयूष के यहाँ पड़ गया। बस फिर क्या था, अखिलेश के बताते ही इनकम टैक्स विभाग ने उनकी इच्छा पूरी कर दी। अखिलेश की इस पप्पूगिरी और आयकर विभाग की हालिया छापेमारी की पूरी कहानी सब समझने के लिए आपको मेरे साथ थोड़ा पीछे चलना पड़ेगा। नमस्कार, मैं हूं Anant Vishwendra Singh, आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। मैं 2017 के चुनावों से ही अखिलेश को छोटा पप्पू कहता आया हूं। बड़ा तो आप जानते ही हैं, वही अपने राहुल बाबा। आज बात सिर्फ अखिलेश बाबा की। मेरे एक मित्र हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, लोहिया जी से बहुत प्रभावित हैं, तो समाजवादी शब्द के कारण समाजवादी पार्टी के पक्षकार हैं। आज सुबह उनका फ़ोन आया, बोले भाई साहब, आप जो कहते थे कि यह अखिलेश छोटा पप्पू है, यह अब इसने खुद ही सिद्ध कर दिया। उन्होंने दरअसल मुझे बताया कि सपा एमएलसी पुष्पराज जैन और पम्मी के कन्नौज स्थित कानपुर, हाथरस, नोएडा के अलावा मुंबई और गुजरात के ठिकानों पर आयकर विभाग की छापेमारी हो रही है। उनका कहना था कि इसने तो अपने ही आदमी को फंसा दिया, पक्का पप्पू है, उनका ये कहना था। आपको मैं बताता हूँ कि 2017 से मैं अखिलेश को छोटा पप्पू क्यों मानता हूँ। दरअसल उस समय 2017 का जो उत्तर प्रदेश का चुनाव था, उस समय सपा के पक्ष में अच्छा खासा चुनाव अभियान चल रहा था। पक्ष में था, रिजल्ट जो भी आता लेकिन ठीक ठाक था। बात है 20 फरवरी 2017 की। रायबरेली के ऊंचाहार में अखिलेश यादव ने एक रैली को संबोधित किया, जिसमें उन्होंने पीएम मोदी पर पलटवार करते हुए, उनकी पलटवार करने की आदत है, कोई बात वो उधार जाने नहीं देते, कहीं चुप नहीं रहते। तो पीएम मोदी पर रैली में पीएम मोदी भी कुछ कह रहे थे, उसके ये भी कह रहे थे, दोनों एक दूसरे पर, दोनों पार्टियां एक दूसरे पर पलटवार कर रही थी। तो पीएम मोदी की ने कुछ बात कही, उस पर पलटवार करते हुए उन्होंने, अखिलेश यादव ने कहा, अमिताभ बच्चन से कहा, अपील की दरअसल अमिताभ बच्चन से कि गुजरात के गधों का विज्ञापन बंद कीजिए। इसके बाद सपा कार्यकर्ताओं ने कहना शुरू किया और नीचे लेवल तक, माने जिला और गांव लेवल तक कहना शुरू किया, गुजरात के दो गधे। जाहिर है उनके निशाने पर पीएम मोदी और अमित शाह थे। माने गुजरात के दो गधे, पीएम मोदी और अमित शाह। मुझे पता था कि यह बात कम से कम यूपी की जनता को पसंद नहीं आएगी। यहाँ के आम आदमी इस चीज़ को पसंद नहीं करता कि आप बिना बात को किसी को ऐसी बातें कहें। आपसी द्वेष ठीक है, अलग है, लेकिन गधा और ये सब चीज़ें बहुत पसंद नहीं करता। बहुत मा, बहुत बहुत मामूली छोटा वर्ग होगा जो इस सबसे प्रभावित होता होगा, आम जनता नहीं करती। उसका परिणाम हम सबको पता है क्या हुआ इलेक्शन में। बस तभी से मेरी नज़र में अखिलेश छोटा पप्पू हो गए। मैं आज भी मानता हूँ यदि उस ये बात नहीं हुई होती तो उनकी स्थिति वैसी नहीं होती जैसी आज है। अब हाल की घटना पर विचार कीजिए। यूपी में चुनाव भाजपा और सपा के बीच है। अभी तक तो यही स्थिति है, बड़ी क्लियर है, बड़ी ठीक ठाक चुनाव चल रहा है। अखिलेश की सभाओं में अच्छी खासी भीड़ आ रही है। यह भीड़ वोट में बदलेगी नहीं बदलेगी इस पर आगे देखा जाएगा, आगे पता लगेगा, लेकिन अभी भीड़ आ रही है, यह बात स्पष्ट है। अन्य पार्टियों से भी गठबंधन उनका ठीक ठाक हो गया है, जिस पर लोगों का आकलन है कि इस बार स्थिति ठीक रह सकती है। और समाजवादी पार्टी की असली ताकत, अब दूसरी बात समझते हैं, समाजवादी पार्टी की असली ताकत है। देखिए दो बातें हैं समाजवादी पार्टी के पास, उनकी असली ताकत कहाँ है? एक धन बल, एक बाहुबल। तो बाहुबल पर तो योगी जी ने अपने शुरू से ही, जब से उन्होंने वो मुख्यमंत्री बने हैं, शुरू से ही लाठी चला रखी है। समाजवादी पार्टी के बाहुबल को उन्होंने धूल दूसरे जैसा कर दिया है। सपा के सभी बाहुबली देखिए जेलों में बंद हैं, उनके सामने अपना अस्तित्व बचाने का संकट पैदा हो गया है। अब बात करते हैं धन बल की, जिसके बल पर सभाएं हो रही हैं, तो जाहिर है उस पर चोट पड़ी गई, पर, जरूर पड़ेगी, तब तो जरूर ही पड़ेगी। माने जो धन बल है उस पर हर हालत में तब चोट पड़नी निश्चित हो गई जब मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री अपने को मुख्यमंत्री मान चुके अखिलेश यादव ने खुलेआम सभाओं में कहना शुरू कर दिया कि मुझे मुख्यमंत्री बनाओ, मैं गिन गिन कर बदले लूंगा। समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता, समाजवादी पार्टी की सरकार इन सबसे गिन गिन के बदले लेगी।
ऐसी स्थिति में उनके धनबल के सोर्स को बना रहने देंगे, ये सोचना थोड़ा कठिन है। ये सामान्य राजनीति की बात है कि ऐसी बातें वो न बोलते तो संभवतः ये छापेमारी नहीं होती। मेरे लिए तो ये भी समझना बहुत कठिन है कि अखिलेश यादव के सलाहकार कौन हैं, उन्हें कोई सलाह देता है या वो किसी की सलाह मानते हैं या नहीं मानते, या वे स्वयं ही ये सब चीज़ें करते हैं। ऐसे सलाहकार जो छोटी राजनीति की बहुत छोटी-छोटी समझ भी जिनमें नहीं है, संभवतः वो उनके आसपास घिरे हुए हैं। अब चलिए हालिया घटनाक्रम को समझते हैं, इस छापेमारी में क्या हुआ, ये क्यों हुआ। दो तीन महीने पहले गुजरात में शिखर पान मसाला से भरा एक ट्रक जीएसटी विभाग ने पकड़ा। उस ट्रक से करीब 200 फर्जी इनवॉइस पकड़ी गई। यहाँ से शुरुआत होती है। यह पकड़ा गया ट्रक कानपुर निवासी, कानपुर के नहर, कानपुर के नहर, रहने वाले प्रवीण जैन का था। जब जीएसटी इंटेलिजेंस ने प्रवीण जैन के ठिकानों पर छापेमारी की तो वहां से पीयूष जैन का नाम सामने आया। अब ये पीयूष जैन भी इत्र कारोबारी हैं, तो जब इत्र कारोबारी पीयूष जैन के यहाँ छापेमारी हुई तो आकूत काली दौलत देखकर हम सभी अवाक रह गए। वो घटनाक्रम हम सबको मालूम है। यहीं पर समाजवादी इत्र को पीयूष जैन से जोड़ा गया और कहा गया कि जिस समाजवादी इत्र का अखिलेश यादव ने लॉन्च किया था, पीयूष जैन ही उसके मालिक हैं। अब शुरू होती है अखिलेश भैया की पप्पूगिरी। समझिए, यदि पीयूष जैन से आपका कोई संबंध नहीं था तो छापेमारी के बाद आप चार पांच दिनों तक सन्नाटे में कहां और क्यों चले गए थे? जाहिर है कोई दिक्कत नहीं, योजना बनाने गए होंगे, राय मशविरा करने गए होंगे। योजना बनाकर आए तो आपने पीयूष जैन को bjp का आदमी बता दिया। मुझे नहीं मालूम कि वास्तव में सच क्या है, लेकिन यह बात तो स्पष्ट है कि यदि पीयूष जैन bjp का आदमी था तो यह बात अखिलेश को उस पीयूष जैन के समाजवादी इत्र की बात, माने समाजवादी इत्र और पीयूष जैन का नाम एक साथ जो जैसे ही जुड़ा तुरंत इसका विरोध करना चाहिए था। इसका विरोध करने में, इस बात को कहने में चार पांच दिन क्यों लग गए, ये सोचने का विषय। चलो मान लेते हैं कि दबाव से उबरने में अचानक चीज़ें हुई और दबाव से उबरने में समय लग गया, तो यार चुप ही बने रहते। लेकिन नहीं, गुजरात के गधों वाली बात की तरह ही उन्हें अपनी इंटेलिजेंसिया प्रदर्शित करना था। सो होश में आते ही जोश के साथ बोल पड़े, पीयूष जैन तो जी गलती से चक्कर में आ गया, असली आदमी तो हमारा एमएलसी पुष्पराज जैन हैं, जिन्होंने समाजवादी इत्र बनाया था।
अब बिल्कुल स्पष्ट है, शीशे की तरह साफ है, केवल अखिलेश के कारण ही एमएलसी पुष्पराज जैन लपेटे में आ गए हैं। इस पूरे घटनाक्रम में अखिलेश ने दो बार हिट विकेट किया। एक पीयूष जैन को बीजेपी का आदमी बताकर उन्होंने यह संदेश दे दिया कि बीजेपी भ्रष्टा-, भ्रष्टाचार के मामलों में अपनों को भी नहीं छोड़ती। ये बीजेपी के लिए बड़ा पॉजिटिव संदेश गया है। अगर जो लोग अखिलेश की बात पर, अखिलेश भैया की बात पर ध्यान देते हैं और उसको सुन रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि ये तो ठीक बात हुई कि भाई बीजेपी अपने लोगों को भी नहीं छोड़ रहे। दूसरा, मेरे कुछ कानपुर के सूत्र हैं, वो दबी जुबान से अखिलेश जैन के पूरे परिवार को, ये पीयूष, सॉरी, पीयूष जैन के पूरे परिवार को अखिलेश से जुड़ा हुआ बताते हैं। वो कहते हैं दोनों एक दूसरे को आना जाना है, ठीक है, दोनों का अपना संबंध है, है कि नहीं है इसके बारे में मैं कुछ कंफर्म नहीं कह सकता, लेकिन जो आम वहाँ चर्चा चल रही है वो ये है कि अखिलेश ने पीयूष को ऐसे समय में छोड़ा और उसे बीजेपी का आदमी बता दिया, ये उन्होंने अच्छा नहीं किया। अगर ये बात फैली तो बहुत दूर तक जाएगी और इससे अखिलेश को भारी नुकसान होने वाला है। हालांकि अभी पीयूष जैन और मैं इसको मानता हूं कि पीयूष जैन और अखिलेश का सीधा संबंध नहीं जुड़ पाया है यहाँ, लेकिन यहाँ पर यह समझना बहुत आवश्यक है कि पीयूष जैन अभी हिरासत में है। ईडी सहित कई विभागों को अभी उनसे पूछताछ करनी है, उसमें क्या होगा क्या निकलता है ये भविष्य की बात है, तो उसके अनुसार बात होगी। अब प्रश्न है कि क्या ये छापेमारी का सिलसिला यहीं रुकेगा? अभी तो चुनाव शुरू होने दीजिए, अभी चुनाव शुरू होने वाला है, चुनाव आयोग का चाबुक चलेगा। इसके लिए सरकार ने सभी ठिकानों को पहले से ही चिन्हित कर लिया होगा। अब ये समझिए ये कितना कठिनाई में समाजवादी पार्टी और अखिलेश फंसने वाले हैं। इसका परिणाम क्या होगा? परिणाम होगा अब अखिलेश यादव के धन बल के सारे सोर्स, सारे लोग जो धन बल, धन बली हैं, वे अपने को बचाने में जुट जाएंगे, बैक फुट पर चले जाएंगे। बाहुबलियों की हालत पहले से ही खराब है, धनबलियों की कमर ये छापे तोड़ देंगे। निश्चित मानिए कि अगर यह सिलसिला कुछ और आगे बढ़ता है तो अखिलेश पर धनबल और बाहुबल के अभाव में जो दबाव बढ़ेगा उसके चलते समाजवादी पार्टी ये चुनाव भी ठीक से लड़ पाएगी, यह उसकी भी आ, ये बहुत संशय में बात हो, हो गई है कि, कि चुनाव समाजवादी पार्टी ये चुनाव बहुत ठीक-ठाक तरीके से लड़ लेगी। प्रश्न ये उठ रहा है कि कहीं उसकी भी हालत बसपा जैसी तो नहीं हो जाएगी।
हाँ, एक बात पर सभी एक राय हैं, मैं भी इस बात को मानता हूँ कि सरकार या कोई भी एजेंसी अखिलेश यादव पर सीधे कोई कार्रवाई नहीं करेगी। इस पूरे घटना पर समाजवादी पार्टी ने ट्वीट करके कहा कि पिछली बार की अपार सब विफलता, देखिए ये ट्वीट आप भी देख लीजिए, ये मैं आपके सामने ला रहा हूँ। पिछली बार की अपार विफलता के बाद इस बार bjp के परम सहयोगी IT ने सपा एमएलसी श्री पुष्पराज जैन और कन्नौज के अन्य इतर व्यापारियों के यहाँ पर आखिरी आखिर छापे मार ही दिए हैं। डरी bjp द्वारा केंद्रीय एजेंसियों का खुलेआम दुरुपयोग यूपी चुनावों में आम है। यानी ट्विटर हैंडल पर भी यह स्वीकार किया जा रहा है कि ये दुरुपयोग आम है। पहले की सरकारें, माने मोदी सरकार से पहले की सरकारें भी ये सब करती रही हैं। अब देखिए उनकी बुद्धि का हिस्सा देखिए क्या वो आपको बता रहे हैं कि ये आम है। जनता सब देख रही है, वोट से देगी जवाब। इस ट्वीट के जवाब में पक्ष और विपक्ष में हजारों ट्वीट ट्विटर पर आए, लेकिन मुझे तो एक बहुत ज़्यादा पसंद आया, आपको वो दिखाता हूँ। श्रीमती अंजू सिंह खरवार ये समाजवादी पार्टी को जवाब देती हैं कि सही कहा, जनता सब देख रही है, सही है तो छापों से डर कैसा, अगर साफ सुथरे होंगे तो जांच में सहयोग करें और निर्दोष निर्दोष साबित होकर जनता के सामने आए। जैसे गुजरात के मुख्यमंत्री रहते मोदी कई जांच एजेंसियों का सामना करके बाहर आए। आपको इस पूरे मामले पर क्या लगता है, थोड़ा सोचकर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे हमारा उत्साह बढ़ेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबा दें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अपना ख्याल रखें, प्रसन्न रहें। नमस्कार।